हेलो एवरीवन, चलिए आज बनाएंगे custard आइसक्रीम जो कि बहुत टेस्टी बन करके तैयार होता है और इसे एकदम से आसान तरीके से घर में बना करके तैयार कर सकते हैं। इसमें ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत भी नहीं पड़ता है, बहुत ही आसान है इसे बनाना। तो गर्मियों का सीज़न चल रहा है तो एक बार इसे बनाना तो बनता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो कस्टर्ड आइसक्रीम बनाने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे कि एक बाउल में ले लेंगे ढाई चम्मच custard powder. तो यहाँ पर मैं वनीला फ्लेवर का custard पाउडर यूज़ कर रही हूँ, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। इस तरह से ढाई चम्मच लेंगे और इसके बाद जो है क्या करना है कि इसमें डालना है हमें वन थर्ड कप यहाँ पर मैं दूध ले रही हूँ। तो ये ठंडा दूध है, गर्म दूध का यूज़ नहीं करेंगे, नहीं तो क्या होगा कि ये गुठली जैसा हो जाएगा, इसलिए इसमें ठंडा दूध ही डालें या फिर आप चाहें तो इसको पानी में भी मिक्स कर सकते हैं। तो इस तरह से दूध में अच्छे से इसको इस तरह से घोल लेना है हमें। देखिए बिल्कुल भी गुठली नहीं है, बहुत ही आसानी से ये इस तरह से घुल जाएगा, इसलिए इसमें ठंडा दूध ही डालें। इसके बाद जो है क्या करेंगे, यहाँ पर पैन गर्म होने के लिए रख देंगे और पैन में क्या करेंगे कि डालेंगे यहाँ पर दूध। तो ये तीन कप मैं दूध का यूज़ कर रही हूँ। तो दूध डाल करके क्या करेंगे, इसको पहले मिक्स कर लेंगे जिससे कि ये तले में चिपके नहीं। इस तरह से मिक्स करेंगे और आंच को यहाँ पर तेज़ रख देंगे जिससे कि दूध में बढ़िया सा उबाल आ जाए। तो देखिए दूध में अच्छे से उबाल आ चुका है। तो इसको इस तरह से हमें मिक्स करते रहना है जिससे कि अच्छे से ये मतलब तले में चिपके नहीं और आंच को तेज़ रखेंगे। तेज़ आंच पर इसको लगभग चार से पाँच मिनट तक अच्छे से इस दूध को हमें ऐसे ही पकाना है जिससे कि थोड़ा सा दूध जो है गाढ़ा सा हो जाए। इसके बाद जो है अब इसमें डालना है इलायची पाउडर, तो लगभग एक चौथाई चम्मच डाल देंगे। वैसे आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। इस तरह से आप क्या करेंगे, इसमें मीठा के लिए मैंने मिश्री डाली है, तो मिश्री को लगभग आधे कप से मैंने थोड़ा कम ही ली है। मीठा अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मिश्री के जगह पे आप यहाँ पर चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं, चीनी भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेना है और इस मिश्री को हमें क्या करना है कि अच्छे से इसमें घुला लेना है जिससे कि मिश्री जो है अच्छे से गल जाए। तो इस तरह से आंच को तेज़ी रखेंगे और अच्छे से इसको मिक्स करते रहेंगे। जैसे ही मिश्री गलेगा, ये क्या होगा कि दूध जो है पहले से थोड़ा सा और भी गाढ़ा सा लगने लगेगा। तो ऐसे ही हमें अच्छे से इसको तेज़ आंच पर ही अच्छे से मिक्स करते रहना है और तेज़ आंच रखेंगे जिससे कि दूध भी बढ़िया सा उबलते रहे। तो इस तरह से देख सकते हैं कितना बढ़िया सा दूध जो है उबल रहा है। अब इसमें क्या करेंगे, custard पाउडर का जो हमने घोल बना करके तैयार करी है, इस तरह से सारा जो है हमें डाल देना है इसमें। और अच्छे से इसको क्या करेंगे, मिक्स करेंगे। आँच को यहाँ पर एकदम से धीमा आँच कर देंगे, जिससे कि ये धीमी आँच पे अच्छे से पकाएंगे इसको। जैसे ही ये custard powder का घोल डालेंगे ये एकदम से गाढ़ा सा होने लगता है। तो इस तरह से लगातार इसको धीमी आंच पे हमें मिक्स करते रहना है, जिससे कि ये चिपके नहीं, नहीं तो क्या होगा कि ये गुठली जैसा होने लगेगा, इसलिए इसको मिक्स करते रहेंगे, आंच को धीमा ही रखेंगे। तो देख सकते हैं इसमें बढ़िया सा एकदम से ये छींटे जैसा जैसे होता है ना, बबल्स जैसा आने लगता है। तो इसलिए थोड़ा सावधानी से इसको मिक्स करते रहें। तो इस तरह से देख सकते हैं मैंने लगभग इसको पाँच से छः मिनट अच्छे से इसमें custard powder डाल करके पकाई हुई है, जिससे कि अच्छे से पक जाए और ये गाढ़ा सा हो जाए। तो इसी तरह से मिक्स करते रहेंगे और इसमें चारों तरफ से अच्छे से इस तरह से छींटे जैसा आने लगे, बबल्स आने लगे, इसका मतलब है कि ये अच्छे से पक चुका है। देख सकते हैं कितना बढ़िया से ये एकदम से ये बबल्स आ रहा है इसमें। तो अब इसको क्या करेंगे कि ये स्टोव को यहाँ पर बंद कर देना है हमें और इसको ठंडा करना है। तो ठंडा करेंगे, जैसे ही ठंडा होगा ना ये पर अभी जैसे ही पतला दिख रहा है, पहले ठंडा होने के बाद जो है ये गाढ़ा सा होने लगेगा। तो इस तरह से देखिए कितना गाढ़ा सा पहले से दिखने लगा। तो इसको क्या करेंगे, अगर जल्दी ठंडा करना है तो इस तरह से अच्छे से इसको मिलाते रहेंगे तो ये बहुत जल्दी ठंडा हो जाएगा। चाहे तो ऐसे भी छोड़ सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर क्या कर रही हूँ, इसको अच्छे से इसको मिक्स कर रही हूँ जिससे कि जल्दी से ये ठंडा हो जाए। तो इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और देख सकते हैं यहाँ पर ये अच्छे से ठंडा हो चुका है। ठंडा होगा तो एकदम से ये गाढ़ा सा हो जाता है। तो ये ठंडा हो चुका है तो इसको अब क्या करना है कि हमें इसको मिक्सी जार में डालना है। तो मिक्सी जार में पहले दस काजू डाल देंगे और दस क्या करेंगे, इसमें हमें डाल देना है बादाम। तो इस तरह से बादाम डाल देंगे और ये जो हमने ये पेस्ट बनाई है इसको क्या करेंगे, इस तरह से हमें जार में, मिक्सी जार में डाल देना है। ठंडा होने के बाद ही इसको पीसना है। तो इस तरह से इसमें डाल देना है और इसके बाद जो है इसको अच्छे से हमें पीसना है। तो अब क्या करेंगे कि इसमें हाफ कप मैंने ले ली है दूध की मलाई। तो ये ताज़ी दूध की मलाई है। तो दूध के ऊपर जो छाली आता है उसी को इस तरह से हमें डाल देना है। तो देखिए मैंने इसको अच्छे से पीस ली है। देखिए ये पहले से पतला हो चुका है। तो इसको किसी भी इस तरह से कंटेनर में आप डाल सकते हैं। तो मैंने इसमें डाल दी है और इसके ऊपर क्या करेंगे कि हमें डाल देना है थोड़ा सा टूटी फ्रूटी। ये ऑप्शनल है, चाहे तो बिना इसके भी बना सकते हैं या फिर अपने हिसाब से इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। इसके बाद जो है क्या करेंगे, इसका हमें ढक्कन लगा देना है, अच्छे से पूरा कवर कर देना है इसको और फ्रीजर में रख देंगे लगभग सात से आठ घंटे के लिए या फिर सेट होने के लिए अच्छे से रख देंगे। चेक कर लेंगे कि अच्छे से सेट हुआ है कि नहीं। तो देखिए मैंने इसको फ्रिज में से निकाल ली है और काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा और टूटी फ्रूटी डाल दी है क्योंकि गीला था तो पूरा अंदर तक चला गया था, इसलिए मैंने फिर से इसके ऊपर टूटी फ्रूटी जो है डाल दी है। तो काफ़ी अच्छे से ये पूरा सेट हो चुका है, देख सकते हैं। अब इसको निकालना है तो निकालने के लिए मैंने यहाँ पर इस तरह से ये जो बड़ा वाला स्पून होता है इसी का यूज़ करी है। ये इतना ज़्यादा अभी मतलब जो अभी अभी मैंने इसको फ्रिज में से निकाली है तो थोड़ा सा ये पूरा कड़ा सा है। तो इस तरह से क्या करेंगे, थोड़ी देर रख देंगे, उसके बाद ही निकालेंगे तो ये आसानी से निकल जाएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पर इस तरह से निकाल ली है। इसके ऊपर थोड़ा सा मैंने टूटी फ्रूटी डाल दी है जिससे कि इसका लुक जो है एकदम से प्यारा सा आ जाए और खाने में भी टेस्टी सा लगे। तो इस तरह से देख सकते हैं कितना कलरफुल जो है ये हमारा कस्टर्ड आइसक्रीम बन करके तैयार हो चुका है। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर बनाइए और बिना क्रीम का हमने बनाई हुई है तो बहुत ही आसान है, क्रीम का झंझट ही नहीं है। अगर आपके पास क्रीम है तो आप यहाँ पर क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने देख सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से ये आइसक्रीम बना करके तैयार करी।
इस तरह से
custard आइसक्रीम एक बार घर में ज़रूर बनाएं, बहुत पसंद आएगा। इस तरह से गर्मियों का सीज़न है तो इसे बनाना तो बनता ही है, तो बनाइए, खाइए और इंजॉय करिए। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.